Hello friends, welcome back. तो karva chauth आने वाला है और सभी karva chauth पे अपनी थालियाँ सजाएंगे और जो भी मार्केट से सामान लाते हैं तो वो काफ़ी एक्सपेंसिव होता है, काफ़ी महंगा होता है, जिसे लाना हर किसी के लिए पॉसिबल नहीं होता है। तो आज बस उसी का जुगाड़ लेकर के हम आपके साथ हाजिर हैं और हम इसे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट बनाएंगे। और इसे बनाने के लिए हमें कोई भी इस तरह से रेड कलर की साड़ी या फिर दुपट्टा या जिस तरीके भी आपके पास में कोई रेड कलर का कपड़ा पड़ा हो, आप वो कपड़ा यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक ही दुपट्टा लिया है, इससे मैं बहुत सारे diy बना चुकी हूँ। अब ये उसी का बचा हुआ कपड़ा है और इसमें मैंने एक थाली ले ली है जिसको सीधा रख के उसके अराउंड से जो है उसकी नाप ले ली है और इसको हम अच्छे से डार्क कर लेंगे और बस इसी गोलाई में हमें इसे कट कर देना है। तो इस तरह से इसकी नाप लेते हुए काफ़ी अच्छे से हम इसको मार्क कर लेंगे और मार्क करने के बाद में इस तरह से इसको कट कर लेंगे। तो देखिए ये अच्छे से हमने यहाँ पे मार्क कर लिया है और अब हम इसको जो है कट कर लेते हैं और कट करके फिर मैं दिखाती हूँ ये किस तरह से राउंड शेप में जो है कटता है। तो इस तरीके से ये हमारा राउंड शेप का कपड़ा निकल कर आ गया। अगर आपके पास इस तरीके का कोई कपड़ा नहीं है तो आप पाँच रुपये का जो कागज़ आता है ना रेड कलर का, आप वो मंगा लीजिए, उससे भी आप बहुत अच्छे से डेकोरेट कर सकते हैं। तो मार्केट में जो पाँच सौ छः सौ रुपये में जो आइटम आपको मिलेगा वो आप अपने घर में दस से बीस रुपये में भी बना पाएंगे, अगर आपके पास इस तरीके की कोई जो चीज़ें हैं घर में अवेलेबल नहीं है। तो देखिए अब हमने इसको लगा दिया है थाली पे और अब ये लेस जो होती है ना साड़ी में या दुपट्टों में किनारों में लगी होती है, तो बस ये वही लेस है और इसको हमने निकाल लिया था। अब हम इसको जो है यहाँ पे चिपका देंगे और ये चिपकाने के लिए मैं यहाँ पे फेविबॉन्ड का यूज़ कर रही हूँ। तो आप चाहें तो फेविकोल का यूज़ भी कर सकते हैं और या फिर फेविक्विक का यूज़ भी कर सकते हैं। वैसे फेविबॉन्ड काफ़ी अच्छा वर्क करता है, फेविकॉल भी चिपक जाता है पर उसे छूटने का डर लगा रहता है। तो अगर फेविबॉन्ड आप यूज़ करते हैं तो काफ़ी अच्छा है, या फिर फेविक्विक का यूज़ करिए। और ये फेविबॉन्ड आपको बहुत महंगा नहीं मिलेगा, बीस रुपये का ट्यूब मिलता है और इससे आप बहुत सारे चीज़ें जो है बना सकते हैं, सिर्फ इसी में आपका नहीं लगेगा ये।
तो देखिए इस तरीके से हम ना पूरे में किनारे पे ये लेस लगा देंगे और ये लेस लगा के अब अब ये कंप्लीट हो गई है तो इसे हम कट कर देंगे यहाँ पे। और कट करने के बाद में ये बची हुई लेस जो है वो हम ऊपर थाली के किनारे पे लगाएंगे। तो इस तरीके से कुछ हम अपना जो है डेकोरेट करेंगे। तो ये देखिए इस तरह से, और ये काफ़ी इजी चिपक जाती है और बहुत जल्दी जल्दी लग जाती है। और इसी तरह से यहाँ पे पूरी थाली पे हम इसको लगा करके कवर कर देंगे। तो फ़िलहाल तो अभी ये ऐसे ही अच्छी लगने लग गई है, पर थोड़ा सा इसमें हम लोग और भी करेंगे। तो ये देखिए इस तरह से ना पूरे में लगा लेते हैं हम। तो यहाँ पे ये हमारी लेस लग के हो गई है कंप्लीट। अब इसकी जो एक्स्ट्रा पार्ट बचा हुआ है तो उसको भी हम यहाँ पे कट कर देंगे, क्योंकि साड़ी या दुपट्टे से जो भी फॉल वगैरह हम लोग निकालते हैं ना तो काफ़ी ज़्यादा निकलती है। और देखिए अब ये कुछ मिरर हैं, ये मैंने परचेज़ किए थे अपने दिवाली decoration के जो diy बनाए हैं, जो झालर वगैरह बनाई है उसके बचे हुए हैं ये। अगर आपके पास नहीं है ना तो भी आप अगर दो से तीन रुपए के अगर ये ले लेंगे तो आपके जो है मतलब भर के हो जाएंगे। ये मेरे पास रखे हुए थे इसलिए मैं यहाँ पे लगा रही हूँ। अगर आपके पास नहीं है तो आप कोई और चीज़ या कोई और फ्लावर जो भी आपके पास है आप डेकोरेट कर लीजिए, नहीं तो आप ऐसे ही छोड़ दीजिए, ऐसे भी ये अच्छी लगेगी। तो देखिए अब हम इसमें थोड़ी सी decoration जो है कर लेते हैं। अब ज़रूरी नहीं है जो सामान मेरे पास है वो सामान आपके पास भी हो, तो जो आपके पास है आप उस हिसाब से थोड़ा सा देख करके अपनी चीज़ों को डेकोरेट कर सकते हैं। तो इस तरह से हम यहाँ पे थोड़ा सा मिरर लगा देंगे सेंटर में और एक फ्लावर सा बना देंगे, तो ये काफ़ी अच्छा लगेगा देखने में और इसका लुक वाइज भी काफ़ी सुंदर लगेगा। तो देखिए ये इस तरीके से कुछ बन के रेडी हो गया है। और इसमें जो है अब ये जो लेस आप देख रहे हैं इसमें चलनी में लगाने के लिए, तो ये मैंने अपना एक दुपट्टा बनाया था उसकी इतनी बची हुई लेस थी, तो मेरे पास इतनी ही है और मुझे ऊपर भी कवर करना है और इसको साइड से भी कवर करना है। तो मैं क्या करूँगी, इसकी जो साइड्स है ना एक साइड की वो निकाल दूँगी इस तरह से। ये देखिए इस तरह से हम जो एक साइड है वो इसकी निकालेंगे तो हम इसकी दोनों साइड्स को कवर कर लेंगे। तो देखिए दिमाग तो हम लोगों को लगाना ही पड़ेगा अगर हमें फ्री में चीज़ें बनानी है तो, वरना मार्केट से ला करके तो फिर कोई भी बना सकता है।
तो इस तरह से अगर आपके पास रेड कलर की कोई लेस नहीं है, अगर गोल्डन कलर की है तो आप गोल्डन कलर की ही लेस का यूज़ कर सकते हैं। नहीं तो माता रानी के जो चुनरी वगैरह सभी के घर में मिल जाती है, उसका जो गोटा किनारी लगी होती है ना, आप वो निकाल के भी डेकोरेट कर सकते हैं, उससे भी काफ़ी अच्छा लुक आता है। देखिए ये चलनी है और इसको हम अब फेविबॉन्ड की हेल्प से इस पर चिपका देंगे। और मार्केट में जब हम लेने जाते हैं ना तो ये हमें पाँच छः सौ रुपये से कम की नहीं मिलती हैं ये सब चीज़ें। और आप घर पे अपनी सॉलिड चीज़ बना सकते हैं और अपने हाथ की बनी हुई चीज़ों की बात ही अलग होती है। तो देखिए इस तरह से हम इसको बना करके रेडी करेंगे। ये देखिए इस तरह से, ये इस तरह से हम इसको कट कर लेंगे और कट करके हम यहाँ पे इसको अच्छे से चिपका देंगे। और बस इस तरह से हमारी ये बनके रेडी हो गई। और जो पट्टी हमने इस लेस से निकाली थी उसे हम क्या करेंगे, यहाँ पे अच्छे से ऊपर में लगा देंगे। तो हमारी ये दोनों साइड्स कवर हो जाएंगी, नीचे की साइड्स भी और ऊपर की साइड्स भी। ये देखिए इस तरीके से, और इस तरह से पूरी साइड्स को हम अच्छे से कवर कर लेंगे। तो ये देखने में थोड़ी सी सुंदर लगेगी और लुक वाइज काफ़ी अच्छी लग रही है। और फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। अगर आपको video पसंद आती है तो लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको मेरी video कैसी लगी, अच्छी लगी या बुरी लगी, जैसी भी लगी आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। या इससे जुड़ा कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और अब यहाँ पे ये जो हम फ्लावर लगाने जा रहे हैं, ये जो बालों में लगाने वाला गजरा होता है ना आर्टिफिशियल, इसके मैंने बहुत से diy बनाए हैं, आप मेरे चैनल पे जाकर के चेक कर सकते हैं। तो बस उसी को निकाल करके हम अच्छे से यहाँ पे चिपका दे रहे हैं और थोड़ा सा ये सूख जाएगा तो अच्छे से स्टिक हो जाएगा। तो इस तरह से हमने यहाँ पर इसमें चिपका दिए हैं और हमारी ये चलनी भी बहुत अच्छे से डेकोरेट हो गई है। तो अब आप देखिए, ये देखिए इस तरह से हमने इसको डेकोरेट कर लिया। अब हम यहाँ पे, या आप चाहें तो लोटे को डेकोरेट कर सकते हैं या फिर कलश वगैरह जो भी आपको ठीक लगता है। मैं यहाँ पे एक ग्लास को डेकोरेट कर रही हूँ क्योंकि मेरे पास इसी तरीके की लेस बची है कि ये ग्लास डेकोरेट हो जाएगा। और इसको हमने यहाँ पे अच्छे से स्टिक कर दिया है, ये देखिए। और बस अब नीचे की साइड में जो हम पट्टी हमने काटी थी उसकी बची हुई लेस हम यहाँ पे लगा देंगे।
तो बिल्कुल मैचिंग का हमारा ये पूरा सेट रेडी हो जाएगा और हमें कुछ भी अलग से लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो लीजिए, हमारा ये ग्लास भी डेकोरेट हो गया है। और ये जो ऊपर हमने गोल्डन लेस थाली में लगाई थी, वही लेस हम यहाँ पे इसमें ऊपर में लगा देंगे। तो पूरे ग्लास में वर्क भी हो जाएगा और फ्री में हमारा ये karva chauth thali decoration ready हो जाएगा। और यहाँ पे ना हमने एक लेस ली है जो कि मेरे पास पड़ी हुई थी। मैंने एक लहंगे का दुपट्टा बनाया हुआ था तो उसमें ये लेस मैंने यूज़ की थी और पहले मुझे ये लेस नहीं मिली थी और बाद में काफ़ी ढूँढने के बाद मुझे ये लेस मिली है। तो अब मैं यहाँ पे इसमें साइड्स में थाली में चिपका दे रही हूँ इस तरीके से। और इसको चारों साइड से चिपकाने के बाद में अब इसके बाद हम आपको दिखाएंगे इसका फाइनल लुक। तो ये देखिए, और अगर आपके पास इस तरीके की लेस नहीं है तो आपको मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि अगर आपके पास माता रानी की जो चुनरी वगैरह होती है उसकी गोटे पट्टी वाली लेस निकाल करके लगा सकते हैं। तो देखिए कैसी लग रही है। तो friends, thank you for watching my video. Bye.